पहले तेजस्वी को लालू से ना मिलने देने पर विवाद हुआ और अब जरा ये नोटिस पढ़ लीजिए। जी, ये ऐलानिया है कि शनिवार लालू से कोई नहीं मिल सकता। ऐसे में सवाल उठता है कि आखिर क्यों? क्या इसके पीछे कोई राजनीतिक साजिश है या फिर ये महज विधि व्यवस्था का ही मामला है? इसका जायजा लिया हमारे संवाददाता ने।
रिम्स के इसी पेइंग वार्ड में आरजेडी सुप्रीमो सजा याफ्ता होने के बाद बतौर बंदी रुके हुए हैं। जब से उन्हें कन्विक्शन किया गया है फॉडर स्कैम के केस में, उसके बाद से लगातार उनका यहाँ इलाज चल रहा है और इसी पेइंग वार्ड में वो बतौर सजा याफ्ता बंदी के रूप में रह रहे हैं। शनिवार का दिन खास होता है। शनिवार को मुलाकात का दिन होता है, जिसमें lalu yadav से मिलने वाले जो मुलाकाती होते हैं उनमें से तीन लोगों को lalu yadav के प्रोगेटिव के हिसाब से जिसे वो तय करते हैं उनको अलाउ किया जाता है कि वो यहाँ पे जाएं। ये ऊपर जो वार्ड है जहाँ पे वो रहते हैं वहाँ जाने दिया जाता है, उनसे मुलाकात करने दिया जाता है। शनिवार का दिन हमेशा से आ, उनके लिए मुलाकात का दिन रहा है, जेल मैनुअल के हिसाब से मुलाकात का दिन रहा है। लेकिन आज शनिवार है और आज एक नोटिस यहाँ पे चिपकाया गया है। कार्यालय अधीक्षक बिरसा मुंडा केंद्रीय कारा होटवार Ranchi के निर्देश से आवश्यक सूचना लिखी गई है इसमें, और यह कहा गया है कि यह सूचित किया जाता है कि विधि व्यवस्था यानी लॉ एंड ऑर्डर समस्या को लेकर आज दिनांक 20/4/2019 को यानी शनिवार को सजावार बंदी श्री लालू प्रसाद यादव का मुलाकात बंद रहेगा। अब इसके कारण क्या हैं, विधि व्यवस्था की किस तरह की समस्या है, ये समस्या पहले क्यों नहीं होती थी और अचानक से कौन सी समस्या आई कि आज के दिन ही इसको मना किया गया है, ये तमाम सवाल ऐसे हैं जिस पे चर्चा जोरों पे है और कई तरह के बातें जो है वो निकलकर सामने आ रही है। बीते दिनों एक घटना घटी थी कि आपस में ही लालू के सिक्योरिटी में जो लगे हुए गार्ड्स थे वो आपस में उलझ गए थे और उसमें से एक आध गार्ड जो है वो घायल भी हुए थे। एक कारण ये भी बताया जा रहा है कि अलग से डिप्यूट करना पड़ता है यहाँ सिक्योरिटी, और चूंकि चुनाव का समय चल रहा है तो इसको अफोर्ड करने की स्थिति में शायद प्रशासन या जेल डिपार्टमेंट ना हो, और जो डिप्लॉयमेंट है वो फोर्स का वो इलेक्शंस के वजह से जो है वो आ, किया गया है, तो उसके वजह से एक्स्ट्रा जो है उसको नहीं दिया गया यहाँ पे सिक्योरिटी। एक कारण ये भी बताया जा रहा है। दूसरी बात जो दबी जुबान से कही जा रही है वो ये है कि पटना इस पटना में चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर को जेडीयू ने अप्रोच किया है कि जो आरजेडी के तमाम सांसद जिन्हें टिकट दिया गया है, अलॉट किया गया है, उनके नामांकन को ही कैंसिल किया जाए, क्योंकि उन, जो उन्हें टिकट अलॉट किया गया है उसमें लालू प्रसाद यादव जी का हस्ताक्षर है। तो यहीं से बैठ के वो राजनीति के केंद्र बिंदु बने रहे और यहीं से उन्होंने टिकट बांटी है, जो कि जिस धाराओं के तहत उन्हें सजा याफ्ता बनाया गया है वो अलाउ नहीं करता है, या फिर सजा याफ्ता बंदी जो है वो क्या ऐसा कर सकता है या नहीं कर सकता है, ईसीआई के पास जेडीयू ने अप्रोच किया है। तो कई तरह की बातें इस नोटिस को चिपकाए जाने के बाद आ रही है और चर्चाओं का बाजार गर्म है। कैमरामैन राकेश तिवारी के साथ सत्यजीत कुमार, रांची।